आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता, जो कि एक तैयारी अगर आपने पहले से करके रख ली तो आपके घर में कोई भी मेहमान आए तो आप ये नाश्ता बना के रख सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाता है फटाफट से। बनाने वाला है ये। चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। ये मैंने एक कटोरी करीब सूजी ली है, इसमें मैंने डाला है डेढ़ कटोरी करीब पानी। साथ ही डाले इसमें थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, नमक। पानी बॉईल हो चुका है, अब इसमें हम डाल देंगे ये सूजी। सूजी को अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे ही इसे हमें पका लेंगे अच्छे से, जब तक ये डो फॉर्म में नहीं आता है। इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा धनिया, ताकि ये अच्छा लगे और भी देखने में। बस ये देखिए हो चुका है। इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए। हम थोड़ी सी स्टफिंग बना लेते हैं। दो चम्मच तेल लिया है, इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा जीरा, साथ ही डाल दी मैंने ये मिर्च और ये प्याज। इसको अच्छे से सौटे कर लिया है। साथ ही डाल देंगे थोड़े से हम जो नॉर्मली बेसिक मसाले होते हैं वही डाले हैं। इसमें डाला मैंने गरम मसाला, रेड चिली और हल्दी। बस इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू को भी डाल के। ये मैंने इसमें दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, साथ ही डाल दिया थोड़ा सा धनिया। इनको अच्छे से कर लिया है मिक्स। एक से दो मिनट में ये हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो गई है। दूसरी तरफ ये जो मैंने सूजी वाला बैटर बना के रखा था, इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दिया था। ये ठंडा हो चुका है। इसको अच्छे से हाथों से मसलते हुए डो फॉर्म में लिया है। ये देखिए इस तरीके से हमें गोल गोल से इसको एक छोटी सी पूरी टाइप में इसे बना लेना है। ये देखिए हाथ से अच्छे से इसको प्रेस करते हुए ये सभी मैंने इसी तरीके से बना के रख ली है। अब क्या करना है, जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई थी ये बीच में अच्छे से हम रख देंगे। इसमें हाथों से अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से, और दूसरी हम जो बना के रखे हैं ये लोई, वो उसी के ऊपर ऐसे रख देना है हमें। सभी में हम इसी तरीके से स्टफिंग रख देंगे और फिलिंग अच्छे से भरेंगे ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है इसमें। बस अच्छे से इसी तरीके से सब में हम ये स्टफिंग डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से फटाफट से ये बन जाता है। ये तैयारी अगर आपने पहले भी करके रख ली, आपके घर में कोई मेहमान आता है तो इस तरीके से इसको गर्मा गर्म हम बना के सर्व कर सकते हैं। तो इसमें मैंने हल्की सी डिज़ाइन बना दी है चाकू से, जो कि देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। ये बिल्कुल हल्के हाथों से इसे करना है। ये देखिए परफेक्टली डिज़ाइन बन के तैयार हो गई है। अब मैंने उसी कढ़ाई में लिया है थोड़ा सा तेल, इसे सेलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं इसे।
बट ये इस तरीके से सेलो फ्राई करेंगे, उसी में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी सा बन के तैयार हो जाएगा। एक से दो मिनट बाद इसे हम टर्न कर देंगे। एक तरफ से ये अच्छे से सिक चुका है, ये देखिए कलर भी कितना अच्छा आ चुका है। दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से हम पलटते हुए सेक लेंगे। ये जब दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाएंगे तो इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में अच्छे से। ये देखिए, देख रहे हैं ना कितना क्रिस्पी लग रहा है देखने में। ये ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से ये स्टफिंग इसकी बढ़िया अच्छे से बनके तैयार है। दूसरा बैच भी इसी तरीके से बनाएंगे हम। ये देखिए बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। इसी तरीके से बना के हमने ये सारा रख लिया है। देखो कितना ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है। इसे हम प्लेट में सर्व करते हैं। इसे आप चाय के साथ या सॉस के साथ किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा आपको। ये देखिए कितने अच्छे से बन के तैयार है हमारा नाश्ता। मैं इसे कट करके दिखाती हूँ आपको। बहुत ही इजीली कट हो जाएगा ये चाकू से। ये देखिए, ये मैंने इसे चाकू से कट कर लिया है। देख रहे हैं ना कितने फटाफट से इसकी फीलिंग देख रही है, कितने अच्छे से दिख रही है। बहुत ही अच्छे से भरी हुई थी, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी ये। आपके घर में कोई मेहमान आए, ये छोटी मोटी भूख के लिए बच्चों को तो खासकर बहुत पसंद आने वाली है। अगर ये वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। प्लीज़ शेयर भी करिएगा। Thank you for watching.